तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे एक नेक्स्ट वीडियो में, नई वीडियो में। तो भाई साहब इस बार हम बात करने वाले लाजवाब वाले हमारे थी XUV300 W2 के बारे में, यानी कि W2 base model XUV 300 का सबसे ज़्यादा बेस मॉडल सात लाख निन्यानवे हज़ार रुपये प्राइसिंग है भाई साहब। नेक्सॉन भी इससे ज़्यादा महंगी पड़ जाती है। जो हमारे ऐसे भाई हैं जिन्हें मॉडिफिकेशन कराने का शौक है, उनके लिए सोने पे सुहागा ये वाली गाड़ी होने वाली है। अपने हिसाब से कोई सी भी मॉडिफिकेशन तसल्लीपूर्वक जाके आप इसमें करा सकते हैं। सबसे ज़्यादा बेस मॉडल है, बहुत सारे ऑप्शन इसमें आपको मॉडिफिकेशंस के मिल जाएंगे कराने के लिए, अपने मर्जी से आप करा सकते हैं। सात लाख नब्बे हज़ार रुपये में ये वाली शोरूम प्राइसिंग गाड़ी मिल जाएगी। टाटा नेक्सॉन में टर्बो इंजन आता है, इसके अंदर भी टर्बो इंजन आता है। टाटा नेक्सॉन दस हज़ार रुपये नहीं, दस लाख रुपए की है शायद से, दस हज़ार रुपये से सस्ती ही गाड़ी ये मिल जाती बेस मॉडल के अकॉर्डिंग। सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाले हैं इस गाड़ी। भाई साहब इस गाड़ी के बारे में ना कुछ अपनी ही पहचान और अपनी ही कुछ खास बातें हैं। जैसे जैसे कि सबसे पहले इसकी बात करते हैं भाई चौड़ाई की। चौड़ाई देखो गाड़ी की, मतलब वही सेम पूरा वाला फील पुराने वाला 1821 mm की विड्थ, 1821 mm की चौड़ाई इसमें मिल जाती है यार, जो कि बड़ी लाजवाब और हर सेगमेंट पे भारी पड़ने वाली चीज़ आपको देखने के लिए मिलती है। वहीं फ्रंट लुक्स की अगर हम बात करेंगे तो भाई साहब फ्रंट से एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा मैं आपको, ये देखो इसकी लाइट्स, लाइट्स जो है इसके पूरे हैलोजन बेस है, यहाँ पे हाई बीम लो बीम का सारा ये काम करती है। और यहाँ बराबर में मिल जाता है आपको इंडिकेटर, ठीक है। फॉग लाइट वगैरह इसमें आपको कुछ भी ऑप्शन नहीं मिलता है क्योंकि बेस मॉडल है और यही इसकी पहचान है। और रोड का किंग इस गाड़ी को हम बोल सकते हैं। रोड प्रेजेंस बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। वहीं साइड प्रोफाइल की बात करें तो भाई साहब बेस मॉडल में मैं आपको कुछ खास बातें दिखाना चाहूँगा इस कार के अंदर। देखो मतलब पूरा का पूरा ब्लैक है, ये डोर हैंडल्स देख रहे हो आप, ये वाले बिल्कुल मैट ब्लैक वाले आते हैं ना, बिल्कुल डल डल वाले, वो भी नहीं, बेस मॉडल है फिर भी ग्लॉसी ब्लैक बॉडी कलर के साथ आपको डोर हैंडल मिल जाता है। O R B M simple नहीं है भाई साहब, एडजस्टेबल बेस मॉडल में इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल इसमें आपको मिलने वाले हैं O R B Ms. Fender पे आपको मिल जाते हैं इसके इंडिकेटर, थोड़ी बहुत तो भाई होनी चाहिए। छब्बीस सौ एम एम का इसके अंदर व्हील बेस मिलता है जो कि क्रेटा सेल्टोस में मिलता है आज के टाइम में, वो वाला बेस मॉडल में इसमें मिल रहा है, ठीक है भाई साहब। इसके टायर साइज़ की बात करें, सेवनटीन, सेवनटीन नहीं सॉरी सिक्सटीन इंचज़ के इसमें आपको टायर साइज़ प्रोफाइल देखने के लिए मिल जाती है। व्हील बेस छब्बीस सौ एम एम का, और यहाँ पे आपको इंडिकेटर की प्लेसमेंट फेंडर पे व्हील बेस लाजवाब वाला मिल जाता है इसके अंदर, ठीक है। फोर्टी टू लीटर का टू लीटर की इसमें फ्यूल कैपेसिटी, एक सौ अस्सी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। तो देख रहे हो भाई साहब बेस मॉडल में कुछ बहुत ही ज़्यादा खास बातें बनाती है इस गाड़ी को ये वाली चीज़ें, ठीक है। और आप मुझे बताना आप इससे किसको कंपेयर करना चाहोगे, यानी कि क्रेटा के ग्राउंड क्लियरेंस में ज़्यादा मिलेगा, व्हील बेस ज़्यादा मिलेगा, क्या मिलेगा, मुझे बताना कमेंट में जाके ज़रूर। वहीं पीछे की प्रोफाइल पे बात करेंगे, अब देखो ये है लाजवाब चीज़ है, रात में ऑटोमेटिक ये दिखाई देगी, ब्रेक लगेंगे तो ये जलेगी, ठीक है भाई साहब, जो कि बड़ा अलग बना देती है, मज़ा आता है। और नीचे आपको इंडिकेटर की प्लेसिंग ये चीज़ मिल जाती है, ये बड़ी धांसू लगती है चीज़। ये प्रोफाइल जो है पीछे का पूरा का पूरा लाजवाब चौड़ाई वाला। XUV 300 की बैजिंग वेरिएंट कोई नहीं है तो इसलिए सिर्फ XUV 300 की बैजिंग मिलेगी। महिंद्रा का डिफोगर नहीं मिलेगा, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प, और इसके अंदर आपको वाइपर भी नहीं मिलेगा। बेस मॉडल टू रिफ्लेक्टर्स, दो पार्किंग सेंसर्स बम्पर के ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। और देखो चौड़ाई देखो भाई साहब, लाजवाब वाली चौड़ाई मिल जाती है इस गाड़ी के अंदर, जो कि मैंने फीचर्स आपको बताए हैं। अब चलेंगे हम गाड़ी के अंदर। करेंगे अंदर से बात तो भाई लो दरवाज़ा खोल दिया है, इंटीरियर देख लो, डबल टोन कलर में, सॉफ्ट टच नहीं है, हार्ड टच ही मिलेगा। बेस मॉडल है, बेस मॉडल में भी power window one time up down मिल जाती है, एक बार नीचे करोगे भाई साहब पूरी विंडो नीचे आ जाती है। ऐसे फीचर बेस मॉडल में और भी कंट्रोल वहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको बोतल होल्डर, छोटे छोटे बोतल आप यहाँ रख सकते हैं, बड़ी बोतल यहाँ रख सकते हैं, कुछ मैगजीन होल्डर और ऊपर स्पेस, और यहाँ रिफ्लेक्टर मिल जाता है। पीछे से कोई गाड़ी हो, दरवाज़ा खुला हुआ आपका तो रिफ्लेक्ट करेगा आपको दरवाज़ा, आप इजीली बंद कर सकते हैं। ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया है। सीट्स देख लो भाई साहब इसकी बिल्कुल मतलब उठी हुई नहीं है, चिपकी चिपकी सी है नीचे से, ताकि आपको ऐसा फील हो कि आप सीट पे बिल्कुल अच्छे से बैठे हुए फंसे हुए हैं। ठीक है, अब बैठ के बात कर लेते हैं, तो अंदर बैठ के बात कर लेते हैं। और यहाँ देखेंगे आप थोड़ा सा कमी साइड में जो लग रही है वो ये इसकी स्क्रीन की, इसमें स्क्रीन हो जाती तो यार पूरा खिला खिला लाजवाब वाला इंटीरियर हो जाता हमारा। यहाँ पे स्टेयरिंग एडजस्टेबल टिल्ट है, सिर्फ टेलीस्कोपिक नहीं है। यहाँ पे देख रहे हो लाइट ऑटोमेटिक नहीं है, इस तरीके के कुछ नेक्स्ट लेवल वाले दे रखे हैं यार इसके कंट्रोल्स। ठीक है, इधर वाइपर्स के कंट्रोल्स हैं, पर ये भी मैनुअली है और बढ़िया वाले दे रखे हैं यार। ये अच्छी डिजर्वनेस, मतलब ये इसके बेस मॉडल में इतनी सारी चीज़, दो एयरबैग्स मिलते हैं, एक यहाँ पे एक वहाँ पे। यहाँ देख लो साइड में, यहाँ पे मिलेगा आइडल स्टार्ट स्टॉप, यानी कि ट्रैफिक में आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। इंजन ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है वहाँ पे। ठीक है, यहाँ लाइट लाइब्रेरी मिल जाएगा। ये चीज़ बेस मॉडल में यार बढ़िया बना देती है। एक चीज़ देखो यहाँ पे बोतल, यहाँ पे स्पीकर किस पे यहाँ मिलता है, यहाँ पे ऊपर ट्यूटर, बीच में स्पीकर की प्लेसमेंट है। तो ये चीज़ भी बड़ी काफ़ी यूनिक बना के रखी हुई गई है, इसमें गाड़ी में यूनिक दी गई है। बाकी बात कर लेते हैं हमारे सेंटर कंसोल इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भाई साहब फुल रंगीन मिजाज वाला देखने को मिल जाएगा। बेस मॉडल में इतना रंगीन वाला इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि बढ़िया है। देख रहे हो रेड कलर, बीच में एक एम आई डी, यहाँ से देख रहे हो इसमें ना कुछ कंट्रोल्स है। गा-, गाड़ी की एक बहुत ख़ास बात बता देता हूँ, इसकी बेस मॉडल है फिर भी यहाँ पे स्टीयरिंग मोड्स मिल जाते हैं। एक अकेली ऐसी गाड़ी है यहाँ पे स्टीयरिंग मोड यहाँ से आप कर सकते हैं। देखो यहाँ चेंज करोगे, यहाँ पे स्पोर्ट, यहाँ पे कंफर्ट, ठीक है, इस तरीके के मोड्स यहाँ पे, और यहाँ पे नॉर्मल, ये तीन मोड्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं स्टीयरिंग के, और किसी गाड़ी में आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। सिर्फ ये एक अकेली ऐसी गाड़ी है जिसमें यह मिल जाते हैं। ठीक है, हॉर्न बहुत बढ़िया है इसके अंदर। इंफोटेनमेंट सिस्टम है ही नहीं तो यहाँ पे कंट्रोल्स क्या होंगे उसके। तो यहाँ पे एम आई डी है, यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आप कंट्रोल भी कर सकते हो, चेंज भी कर सकते हो, सारी बेसिक फीचर और सारी वार्निंग लाइट्स इसके अंदर सारी चीज़ें भरपूर दी गई है भाई साहब बेस मॉडल में। मैंने तो एक्सेप्ट, एक्सेप्ट नहीं किया था, इतनी सारी चीज़ें मिलेंगी। ये देखो इसका एसी है मैनुअल, देखने में लगता है क्लाइमेट कंट्रोल वाला एसी होगा। यहाँ से आप इसकी फ़ैन की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे टिकटॉक अपना हज़ार लाइट वाला, ठीक है। इस तरीके को जो स्पेस रखने के लिए जगह मिल जाती है। यहाँ कोई भी बंदा बैठेगा सबसे पहले यहीं पे अपना फ़ोन, पर्स, चाबी वगैरह यहीं रखता है। तो ये स्पेस इसमें बढ़िया वाला दे रखा है। ग्लोव बॉक्स गहराई देखो भाई, अंदर तक कितना डेप्थ है, अंदर तक की डेप्थ देखो कितनी ज़्यादा लाजवाब है। और यहाँ पे डे एंड नाइट मैनुअली है, ये सबसे बढ़िया बात है। बेस मॉडल में मैनुअली एडजस्टमेंट दिया हुआ है। यहाँ पे कार्ड होल्डर मिलेंगे सिर्फ, और इस तरफ आपको भी कार्ड होल्डर मिलेंगे, ठीक है। बेस मॉडल में इस तरीके की चीज़ वैसे यार हर गाड़ी में नहीं देखने के लिए मिलती है। XUV 300 है, सबके दिल की रानी है, बहुत लोग पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा ही पसंद करते हैं बहुत लोग। Six speed, six speed manual transmission, मतलब सबसे ज़्यादा बेस मॉडल है। छः स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में छः गियर दे रखे हैं यार, बताओ गाड़ी चलाने में मजा आएगा, स्टेबिलिटी बनी रहेगी। और रोड पर आपको टू कप होल्डर्स मिल जाते हैं देखने के लिए, टू कप होल्डर यहाँ पे भी स्पेस मिल जाएगा। मैनुअल ट्रांस यहाँ पे आपको मिलेगा हैंड ब्रेक, ठीक है, और इसमें हैंड रेस्ट नहीं मिलता है। अब चलते पीछे, पीछे की जो रो है हमारी सीट से, तो यहाँ पे वही सेम पैटर्न आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको एक चीज़ और बताऊंगा, देखो गाड़ी की चाबी बंद है, बट फिर भी बंद होने के बाद भी आप विंडो को ऑन ऑफ कर सकते हो, ऊपर नीचे अप डाउन, देखो यहाँ से इस तरीके से हासिल कर सकते हो, ठीक है। मतलब चाबी बंद है फिर भी आप कर सकते हो, वरना बार बार मतलब अच्छा नहीं लगता ना यार, चाबी लगानी पड़ती है इस तरीके का। तो यहाँ पे भी नीचे बोतल होल्डर का स्पेस यहाँ पे मिल जाता है आपको, और सीट्स का कुछ इस तरीके का अंडर थाई सपोर्ट बहुत ही बढ़िया वाला। छब्बीस सौ एम एम का व्हील बेस दे रखा है गाड़ी के अंदर, तो मज़ा तो आना ही है भाई साहब। अंडर थाई सपोर्ट नहीं, लेग रूम, लेग रूम इसका हेड रूम, सारी चीज़ें भरपूर क्रेटा सेल्टोस वाले इसमें स्पेस का मामला मिल जाएगा। पीछे आपका एसी वेंट नहीं है और बेस मॉडल इसमें आता भी नहीं है, ठीक है। ऊपर आपको सेंटर लाइट मिलेगी, आगे नहीं है, पीछे दे रखे है हेलोजन में, बढ़िया है, ठीक है। इतना अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया वाला। और यहाँ पे देख रहे हो seat belt adjustable height adjust कर सकते हो सीट बेल्ट की। बेस मॉडल में ऐसे फीचर और कोई गाड़ी मेरे हिसाब से तो नहीं देती है। आपको ऐसा लगता है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। बूट स्पेस देख लेते हैं, छब्बीस सौ एम एम का भाई साहब व्हील बेस बढ़ा दिया तो बूट स्पेस की तो कुर्बानी जानी थी, थोड़ा छोटा हो गया है, मगर छोटी फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, इतना बुरा भी नहीं है। तो इसमें आपको दो सौ पचपन या छप्पन लीटर का बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है। वैसे कम हो गया, मगर इसकी जो सीट है ना वो इसको आप आगे फोल्ड कर सकते हो, बहुत ज़्यादा बड़ा वाला स्पेस आपको इसमें मिल जाएगा फिर बाद में, ठीक है। थोड़ा सा स्पेयर व्हील पे भी नज़र डालेंगे, इसकी स्पेयर व्हील जो होगा इसका उस पर भी नज़र डालेंगे। सीट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है, पूरी फोल्ड कर सकते हो। और स्पेयर व्हील इसका नीचे इस तरीके से प्लेसिंग करके दी हुई है, सिक्सटीन इंचेस का ही मिलेगा, छोटा नहीं मिलेगा, नहीं बड़ा मिलेगा, ठीक है। सिक्सटीन इंचेस का इसमें आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है।
अब जो बात करने वाले हम इंजन के बारे में, इंजन जो है इसमें आपको पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा। इंजन, इंजन की स्पेसिफिकेशन 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो कि पावर तो भाई साहब नेक्स्ट लेवल वाली इसमें आपको पहले से ही मिलती है। पावर के मामले में लाजवाब है। 109 bhp की पावर, 200 एनएम का टॉर्क आपको इसमें मिल जाता है। पेट्रोल इंजन है, बढ़िया है। ऊपर देखो क्लाइटिंग वगैरह पूरा काम कर रखा है। और यहाँ पे देखोगे ना पीछे की तरफ आपको A B S E B D की प्लेसमेंट आपको वहाँ पे मिल जाती है देखने के लिए। तो भाई साहब इंजन के बारे में तो तारीफ है। आप कर लेते हैं इसको। माइलेज की बात करेंगे भाई साहब, हम इस गाड़ी में जो आपको माइलेज मिलता है वो कंपनी क्लेम करती है 17.5 के एम पी एल का माइलेज इसमें आपको कंपनी क्लेम करती है, मिल जाता है। एक चीज़ और यार, आप मुझे कमेंट में बताना, बेस मॉडल में इतनी सारी चीज़ें आपने कभी भी एक्सपेक्ट की थी कि महिंद्रा इतनी सारी चीज़ें और किसी वो मॉडल में, किसी भी कंपनी के वेरिएंट में इतनी सारी चीज़ बेस मॉडल में नहीं देखने के लिए मिलती है। चारों पावर विंडो, चारों टायर डिस्क ब्रेक आपको देखने के लिए मिल जाती है और एडजस्टेबल, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल आपको ओ आर बी एम इसमें बेस मॉडल में मिल रहा है, सबसे ज़्यादा बेस मॉडल, ठीक है। और एकदम एक बात बता दो, डोर हैंडल्स बॉडी कलर मिल रहे हैं, वरना रफ रफ एकदम ब्लैक कलर के देखने के लिए मिलते हैं ज़्यादातर बेस मॉडल। इतनी सारी चीज़ें मिलती है 7.99 लाख रुपीज़ में, यानी कि लाजवाब फुल, मतलब छोटा पैकेट बड़ा धमाका वाली बात हो गई यार। क्रेटा वाला, सेल्टोस वाला व्हील बेस इसमें आपको देखने के लिए मिल रहा है, इतनी सारी चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं। मैंने तो नहीं सोचा था, आपने सोचा भाई मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आप किससे कंपेयर करना चाहेंगे। अंदर से बाहर से किसी चीज़ की कोई कमी नहीं लग रही, इंफोटेनमेंट सिस्टम की कमी है वो आप बाहर से लगवा सकते हैं, अलॉय व्हील और लग जाए भाई साहब इसमें रोड प्रेजेंस और दबा के टॉर्क बनाओ यार अपना रोड पे, अलॉय व्हील लगवाओ इसमें स्टार वाले लाजवाब वाले बढ़िया तरीके के, फिर देखो इसके जलवे। तो भाई साहब इस तरीके की हमारी वीडियो थी, आपको अच्छी लगे तो Like Share subscribe जरूर करना। स्टे कनेक्टेड, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वाली वीडियोस मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा।